और जब जब लीडर्शिप अगर आई, हमारे दर्मियान में तब तब नाम नहाय सेकुलर्ट पार्टी के मुसल्मानों ने हमारे मुस्लिम लीडरान को ये करकर ये बदराम किया, ये तो बीजेटी का एजेंट है अगर इखावा हमें आते हैं, अsenes यादो के हैं शादी में बीजेटी का हैजेंट नहीं कहता हुए मुलाइन सिंग यादो दोबारा ब्राइम निस्टर बनाने के लिए सुप्ताना एदेते हैं तो उनको कोई बीजेपी का एजेंड ने खेता है अगर हम बीगेपी अरारेसेस के खिलाफ अगर हमें टाकत बन करते खड़ने होने की कोशिश करते हैं तो हमारी पार्टी को हमारे समाज को सिRF इसलिए बद्राम कर जारा है और बद्राम करने वाला मेरा कोई हिंदू भाई में दिख्माने के लिए भीड़ी कप्ता करते हैं ताकि उनको बड़ी कुछी मिल जाए मेरे भाई मैं आप से कहना चाहूँगा कि भागेदारी सरकल्प मोचा में दस पार्टियां है तमान तब्ते की नुमाइंदिगी करती है इमाईयम पार्टि भी उसका हिस्वा है 2022 में हम इंशालला हुटाला मिल करके चुनाओ लड़ेंगे योग परकाश राटबर जी हमारे सयोज़क ये तैक करेंगे कि कहां से हम लड़ेंगे कितनी सीटों पर लड़ेंगे पुर्य प्रदेश की मिलोंने एलान कर दिया है कि हम 403 विदान सबाबे भागेदारी संकत मोचा कंडिदेट खागेदारी संकत मोचा कंडिदेट वो जीदारगन से भी आएगा इंशालला हुटाला 403 में जीदारगन विदान सबाबी है मुद्रमानों मैं आपके अपील करता हूँ कि चाहे वो एमारियम की तरफ से भेजा गया हो चाहे वो परकास राजबर जीदी तरफ से भेगा प्रदेट वो आपका कंडिदेट होगा हमको मिल करके इंशालला हुटाला बीजेपी को इ थी तीम होते तो तिलंगाना के अंदर बीजेपी की हरnd हो पूसलमीन तिलंगाना के अंदर जहां से हमारा वजूद है जहां पर हमारा केंड़ी का रियाल अजार। सलाम है आज तक त्रiają Soup भी और अज तक सप्धर साला अजादार को मतने खभी वह भी जट पी कि वह लाख नहीं बना और हम दीज़डी की बी कर लिया आपने 2019 के एलेक्शन में सपादस्पा का एलाइंस मिल करके बीजेपी को नहीं रोप पाया 2017 के एलेक्शन में कौंगरेस और समाजवादी का एलाइंस बीजेपी को नहीं रोप पाया मैं चैलेंज के साथ कहता हूँ कि अगर उत्तरपरदेश में कोई रोप सकता है तो वो जनाब ओम परकाश राजवर साथ की खयाब अवाला बागेदारी संकल को साही जीजेपी को रोप सकता है बागी किसी के पास कोई ओट नहीं है आज क्यों लोग कहते हैं कि हम चोटी पार्टियों से एलाइंस करेंगे क्योंकि उन्हें मालूम है हमारे नेताओं परकाश राजवर जी भी बार बार ये बात कहते हैं कि ये लोग इसलिए कहते हैं कि हम चोटी पार्टियों से एलाइंस करेंगे क्योंकि चोटी पार्टियों के पास ही ओट बैंट है और किसी के पास ओट नहीं है मेरे दोस्तों, मेरे बुजर्गों, मेरी इसददार, माँ और बहनों, मैं आप से मुकातिब हूँ 1947 में वदन अजीज की आजादी के बाद इस मुलक के अंदर दो पार्टी थी एक कॉंग्रेस पार्टी थी दूसरी मुस्लिम लीग थी हमारे बड़ों ने 1947 दिसंबर के महीने में लखनौ के रफाय आम कलम ने एक कन्वेंशन बुलाया उस कन्वेंशन की सदारत मौलाना अबुलकलाम आजाद ने की थी मुसल्मानों तमाम हिंदुस्ताओं से दानिश्वर मुसल्मानों को इकट्रा किया गया और कहा गया कि आए मुसल्मानों तुम अपना कोई सियासी प्लेट फार्म मत बनाना मुसल्मानों ने लगवे कहा कहा है मुसल्मानों मुसल्म लीक तुमारी पार्टी नहीं है मुसल्म लीक के लीडरां तुमारे लीडर नहीं है तुमारे खायद नहीं है मुसल्मानों ने लगवे कहा कहा कॉंग्रेस पार्टी तुमारी पार्टी है मुसल्मानों ने लगवैग कहा नेरू को अपना लीडर माना उनके जंडे को उनको डंडे को अपने कंजों पे रखके जिन्दाबाद का नारा लगाया वे एक साल, दो साल, तीन साल नहीं साथ साल का उक्तिधार हमने इस मुल्क का कांग्रेस पार्टी को दिया लेकिन क्या ये बात सच नहीं है कि हिंदुस्तान के अंदर सबसे ज़्यदा गर बिलकाराना फसादाद हुए जिसमें सबसे ज़्यदा किसी कौन का जानी और माली रुक्तान हुआ तो बिला सुबा मैं कहुंगा जिकरम ला इल्हा लिल्ल्ला मुहंबत रसूलला परने वालों का हुआ कै ये बात गलत नहीं है कि पिरोजाबाद जो एक ऐसा शेर जिसको जास के नाम से चूडियों के नाम से जाना जाता था वहां तजारत का काम चूडियों का काम हमारे हाथ में ता लेकिन एक मुनजब मनसूब अबंद साजिश के तहट उच शहर कोई में धंगे करवाए गए मुसल्मानों की मैशत को तबाह बर्बाद कर दिया गया मुरादाबाद के अंदर ब्रास का कारोबार हमारे हाथ में ता लेकिन एक मुनजब मन्सुबाबन साजिश के तहर फसाद करवा करके वहां मुसल्मानों की महिशत को तबाह बर्बाद कर दिया गया एए मुसल्मानों आप अंदाजा करो मुल्की आजादी के बाद सरकारी लोकरियों में आपकी तादाद 34% थी मौजूदा वक्त में सरकारी लोकरियों में आपकी तादाद 1% भी निन है उसका जिम्मेदार कौन है उसका जिम्मेदार बैरिश्चास अलगे वैसी साथ नहीं है उसकी जिम्मेदार वो नाम नहाद सेकुलर पार्टिया है जिस पार्टी को हमने अपनी पार्टी माना था जिनके लीगरान को हमने अपना लीडर माना था उन्हाइस सौपांडे में बाबरी मस्जिद की शहादत के बाद मलायम सिंगादों को हमने अपना लीडर माना हमने ओट डाला, नोट दिया, सपोर्ट किया जिंदाबाद के मारे लगाए, सेकुरिजम पर हमने भरोसा किया लेकिन जामिला हमें मुसल्मान पसमांदा होता चला गया जब जब समाजी संगठों ने सेंटर गॉर्डमेंट ने ये मांग रखी कि मुसल्मान पसमांदा है, मुसल्मान पिछड़ रहा है तु कभी रंगनाथ मिश्या कमीशन, कभी कुन्तू कमीशन, कभी गोपाल कमीशन कभी सेक्षर कमेटि के नाम से कमेटियों का गशन हुआ समान कमेटियों ने अपनी रिपोर्ट में कहा कि हिंदोस्तान का मुसल्मार दली से बत्तर अपनी जिन्दगी को गुजार रहा मेरे भाई क्यों आज 32 साल हुपमरा निकरने वाला मुसल्मान महें 70 सालों में अगर इस मुल्के अंदर दली से बत्तर जिन्दगी गुजार रहा है तो उसका जिन्मेदार कौन है आज 14 परसंट सरकारी या उपड़ों के इसाफ से आपकी आबादी हिंदुस्तान में और जेल की सलाफों में 35 परसंट क्यों आज आप बताएए उत्तर परदेश के सारे ठानों में जाएए यादों का बेताचार मिलेगा जनित का बेताचार मिलेगा मिलकुल मिलना चाहिए मुझे इस बात के कोई इतराज नहीं अच्छी बात है उन्होंने अपना पर्चम बनाया अपना जंडा बनाया अपना दंडा बनाया अपना लीडर बनाया काशियाम पंजाब की सरजमीन से उत्तर परदेश की सरजमीन पर आए और कहा कि ऐ दलितों जब तक तुम अपना जंडा नहीं बनाओगे अपना राजनितिक प्लेट कौन नहीं बनाओगे, अपना नेता नहीं बनाओगे, तुमारी माँ भेलों की इस्टे लूटती रहेगी, जो दलित, जिस दलित के बारे में लोग कहते थे, गोपर से दाना निकाल करके खाने वाले कौन, आज वो कौन के हालाद, आप देख जो के जब उपना जंडा ऑपना जंडा बनाया, तब याऔर पने हुकूप को पालिया, आप दोसरों के दर्वा से उपे जाए चाहे की गिरगिरा करके आप अपने हुकूप को पाले, ये नमुंकिन है, आप सतर सालों से यही कर रहे है, मेरे भाइ, जमूरियति सबसे बड आप ख़ी अपने पर्चम को इच्वाहिक दूत्रा इसी और इन्रभी जिंदगी में 22 लाथ मुर्भा मिल पर हुकुमत करको दिखाई मेरे भाई तभी आप यहना सोचना कि आप थोड़े से है